दोस्तों, टीवी इंडस्ट्री की जानी मानी एक्ट्रेस आलिया भट्ट को लेकर लगातार खबरें सामने आ रही हैं। बॉलीवुड की जानी मानी एक्ट्रेस आलिया भट्ट इन दिनों जबरदस्त सुर्खियों में है। आलिया भट्ट और रणबीर कपूर को लेकर खबरें तो काफी समय से चली आ रही हैं, लेकिन आज फाइनली इस क्यूट जोड़ी की शादी हो गई है। मेहंदी से लेकर हल्दी तक शादी से पहले की सभी रस्मों की तस्वीरें और वीडियो तो हम आपको दिखा ही चुके हैं, लेकिन अब एक्ट्रेस आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की सुहागरात की भी कुछ ऐसी बातें सामने आई हैं जिसके बारे में जानकर आप भी जरूर हैरान हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आखिर कौन सी वो बातें हैं जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको भी एक्ट्रेस आलिया भट्ट पसंद है तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, आलिया भट्ट और रणबीर कपूर इन दोनों ने अपनी सुहागरात की कुछ ऐसी शर्मनाक बातें बताई हैं जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, दोनों ही एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और हाल ही में इन दोनों ने एक मैगजीन को इंटरव्यू दिया जहां उन्होंने एक जवाब में, यानी कि आलिया भट्ट और रणबीर कपूर ने अपने एक जवाब में अपने पहले किस को लेकर बड़ा खुलासा किया है। और मैगजीन को दिए इंटरव्यू में आलिया भट्ट और रणबीर कपूर से पूछा गया कि इन दोनों ने अपनी पहली किस कहां पर की, तो इसके जवाब में इन दोनों ने बताया कि पहली किस उनके घर पर हुई थी। और जब इस इंटरव्यू में रणबीर कपूर से पूछा गया कि उन्होंने पहली डेट पर क्या पहना था, तो रणबीर कपूर ने इस पर जवाब दिया कि ब्लू जीन्स और व्हाइट शर्ट पहनकर आए थे। और वहीं इस डेट में आलिया भट्ट ने बाल खुले रखे हुए थे और बीच का पार्टीशन किया हुआ था और रेड लिपस्टिक लगाई हुई थी। और वहीं इन दोनों की मुलाकात कैसे हुई इसके पीछे भी कहानी बड़ी मजेदार बताई है। इनकी पहली मुलाकात एक डिनर पार्टी में हुई थी और इस मुलाकात के बाद आलिया भट्ट ने रणबीर कपूर को अपने घर पर बुलाया था और आलिया ने बताया कि इस वक्त हमने कुछ घंटे बातें की और उन्होंने बताया कि इस मुलाकात में कोई किस नहीं हुई थी जिसका उन्हें आज तक अफसोस होता है। और मैगजीन के मुताबिक तीसरी डेट में रणबीर कपूर समझ गए थे कि आलिया भट्ट ही वो लड़की है जिससे वो शादी कर सकते हैं। और रणबीर कपूर के मुताबिक उन्होंने आलिया को उनके बर्थडे पर प्रपोज कर दिया था और आलिया ने इस प्रपोज को एक्सेप्ट करके अपने रिश्ते को शादी के बंधन तक पहुंचा दिया है। और आलिया ने यह भी बताया कि मैं अपने शादी के रात काफी खुश थी और उनकी पूरी रात काफी खुशी भरे माहौल में कटी। तो दोस्तों, अगर आपको भी आलिया भट्ट और रणबीर कपूर की जोड़ी अच्छी लगती है तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और भी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देखने के लिए मिलती रहे सबसे पहले। धन्यवाद।